Hello, good morning, नमस्कार। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy studios पे, which is a part of Unacademy. तो हर दिन की तरीके से सुबह 7 बजे का जो समय है ये रहता है आपका मेन करंट अफेयर का क्लास, जिसमें हम लोग पूरे दिन का current affairs पढ़ते हैं जो हर एक एग्जाम के लिए ज़रूरी होता है। चाहे आप किसी भी स्टेट लेवल के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या आपका एनडीए हो, सीडीएस हो, डिफेंस एग्जाम में कोई भी एग्जाम क्यों ना हो, या आपका एसएससी, रेलवे या फिर डीआरडीओ का एग्जाम क्यों ना हो, तो हर एक एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट होता है that is current affair. और इस पर्टिकुलर सेशन में हर एक एरिया को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो वेरी गुड मॉर्निंग जितने लोग आ चुके हैं। अब सबसे पहला काम क्या होता है, एक बार से ज़रा लिंक को कॉपी करो और उसको फटाक से अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो ताकि बाकी लोग भी सेशन में जुड़ पाएँ। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि सब लोग क्लास में आ जाएं, है ना। तो जल्दी से एक बार से लिंक को कॉपी मारो और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दीजिए ताकि सबके सब यहाँ पर सेशन में आ जाएं। Good morning, good morning, good morning. <clears throat> Jeetu, Mamta, Deepa, motivational world, मौसम, मोहित, प्यार का पौधा, Manish, Basant, Nitin, Kulwant, good morning to all. Ashish, good morning. Sandeep, Pushpendra, Kaushal, Mohit, Bablu, Himanshu, Tarun, Manjeet, Manpreet. Okay, चलो सब लोग यहाँ पे आना शुरू कर चुके हैं। अब देखो एक चीज ध्यान रखिएगा कि इस सेशन में क्या क्या रहने वाला है वो हम लोग डिस्कस करेंगे और उसके बाद यहाँ पे पूरा सिनेरियो देखेंगे कि एग्जाम के पार्ट पे क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। जल्दी से यार एक बार से शेयर मार दो ताकि यहाँ पे क्लास शुरू किया जा सके। और ये कैसा लग रहा है तुम लोग को, ये तुम लोग बता ही नहीं रहे हो यार, how is it? जल्दी बताओ ये कैसा लग रहा है आपको यहाँ पर। चलो अच्छा, अब शुरुआत करते हैं कि आज के सेशन में क्या रहने वाला है। सबसे पहले होंगी न्यूज़पेपर हेडलाइन, जिसमें यहाँ पे FATF के बारे में एक न्यूज़ निकली हुई है और जो दूसरी न्यूज़ है वो आपकी IMF के द्वारा आई है। अब IMF ने अगर किसी भी चीज़ को रिलीज़ किया है तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया की GDP के बारे में ही वो बात करेंगे। तो हम लोग इस सेक्शन को भी एक बार देख लेंगे, न्यूज़ का पार्ट बना है, डिस्कस करना पड़ेगा। बट ये याद रखिएगा जितनी भी ये आपकी चाहे ऑर्गेनाइजेशंस हो या फिर क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं, जितनी भी यहाँ पे किसी भी कंट्री की अगर GDP बतानी है तो वो आपको याद नहीं करना है, क्योंकि इतना ज़्यादा वेरिएशन हो रहा है, कहाँ तक याद रखोगे, ठीक है। तो सिर्फ आपको क्या कर लेना है, पढ़ लो इसको, जब एग्जाम टाइम आएगा उस टाइम पे अगर कोई भी GDP बताई जा रही होगी तो वो याद कर लेना, ठीक है। चलो फिर होगा MCQ का पार्ट, जहां पे पुरानी वाली न्यूज़ को हम लोग नई वाली न्यूज़ के साथ कनेक्ट करेंगे। वन लाइनर देख लेंगे, न्यूज़ में वन लाइनर कौन सा, फिर स्टेट हो जाएगा, कंट्री होगा, लास्ट में वन क्वेश्चन, ठीक है। All set. Varun, Prince, Yash, An, mister Thor, Dharmendra, Gautam, Ashish, Kavita, good morning, good morning, Golu King, Saurabh, Neha, Anil, Sneha, Ashutosh, Sandeep, Anil, Nisha, Nishu, Sunil, Himanshu, Ajit, Govind, Mayank, good morning to all. फटाक से यार एक बार से और शेयर मार दो सेशन को। देखो अब क्लास को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक इंपॉर्टेंट थॉट होता है, तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं इस पर्टिकुलर थॉट के बारे में। Find your why, dream for what, feel the taste of success. तो I hope कि यहाँ पे जो why, what और सक्सेस लिखा है, इससे कुछ ना कुछ तो आपके दिमाग में सीधे जाके टक से बोला होगा। फाइंड your why मतलब अगर आप सर्वाइव कर रहे हो, अगर आप एग्जिस्ट कर रहे हो उस दुनिया में, तो आप एग्जिस्ट कर क्यों रहे हो, इसका कोई ना कोई गोल होना चाहिए, कोई ना कोई इसका लॉजिक होना चाहिए। ऐसा नहीं है यहाँ पे कि अगर हम सर्वाइव कर रहे हैं तो चलो ठीक है यार, जो मिल रहा है वो खा ले रहे हैं, जो मिल रहा है उसके हिसाब से काम चला ले रहे हैं, ऐसे थोड़ी ना होता है। ये सब चीज़ें पीछे छूट जाती हैं जब हम यहाँ पे अपना गोल डिसाइड कर लेते हैं ना, तो इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं होता। तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है आपसे कि पहले आप लाइफ में ये डिसाइड कर लो कि हम एग्जिस्ट क्यों कर रहे हैं, हमारी इंपॉर्टेंस क्या है, हमें वो पता होना चाहिए। फिर है ड्रीम फॉर what. अब यहाँ पे आपको ये भी सोचना चाहिए अगर हम एग्जिस्ट कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ गोल भी तो होना चाहिए, तो उस गोल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ड्रीम करना पड़ेगा। ड्रीम का मतलब लेकिन ये नहीं होता है कि सिर्फ ख्याली पुलाव वहाँ पे पक रहे हैं और काम उसके लिए हम कुछ नहीं कर रहे हैं। तो ड्रीम के लिए, ड्रीम को अचीव करने के लिए आपको एफर्ट्स भी करने पड़ते हैं। कभी भी कोई भी चीज़ बैठे बिठाए आपको हासिल नहीं होती है। Feel the taste of success, तभी जाके आपको जो सक्सेस है वो मिलेगी। तो वाई, what and success, ये जो तीनों का कॉम्बिनेशन है, ये कॉम्बिनेशन लाइफ में याद रखना। क्यों हो आप, अगर हो तो फिर क्या आपका यहाँ पे गोल है, क्या आपका ड्रीम है, और अगर कोई भी गोल या फिर आपका ड्रीम है तो उसको अचीव करने के लिए आपने क्या क्या एफर्ट किए जिससे आपको सक्सेस मिले। ठीक है, चलो अच्छा, Omkar, Ajit, Anoop, Khushboo, Vikas, Sandeep, I am good, I am good, HP good morning, Deepak, Deepti, Arifan good morning, Khushboo. चलिए अच्छा, अब यहाँ पे शुरुआत करते हैं हम लोग। सबसे पहले कि पॉइंट देख लेते हैं कि ये जो बैच आपका चल रहा है भैया, अभी भी अगर नहीं ज्वाइन किया है तो this is the last announcement कि आप इस बैच को ज्वाइन कर लो, क्योंकि फिर ऐसा ना हो कि इकोनॉमिक्स खत्म होने पे आ जाओ फिर तुम लोग पूछो मैम इकोनॉमिक्स का बैच। तो ये जो बैच चल रहा है, जब आप इसको ज्वाइन करेंगे तो इसमें सिर्फ आपको इकोनॉमिक्स नहीं मिलेगी, इकोनॉमिक्स के साथ पॉलिटी, ज्योग्राफी, जितने भी जीएस के सब्जेक्ट्स हैं सारे के सारे आप अटेंड कर पाओगे पूरे एक साल। एसएससी के बैचेस में जितने भी क्लासेस आएंगे सारे के सारे आप देख पाओगे, चाहे फिर वो जीएस का हो, current affairs का हो, मैथ्स का हो, इंग्लिश का हो या रीजनिंग का हो। इस बैच को जब आप अवेल करोगे तो आपको कोड क्या यूज करना है, कोड will be Krati 10। और जो पूरे साल भर का current affairs हम पढ़ा रहे हैं इसके अंदर, वो भी आपको साथ में मिल जाएगा। मतलब 10 जगह आपको जाने की जरूरत नहीं है। स्पेशल क्लास सुन लो भैया, आज क्या है, सुबह 9 बजे क्या है, एडिटोरियल है। एडिटोरियल में 3 आर्टिकल आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, 2 होंगे आपके कल के और एक होगा आपका आज का, क्योंकि आज के पेपर में कुछ बहुत ही खास आर्टिकल्स वगैरह नहीं निकले हुए थे। और रात में जो आपका 9 बजे क्लास हो रहा है उसमें आज हम लोग मॉक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अभी तक प्रीवियस ईयर पेपर देख रहे थे, आज हम लोग क्या करेंगे, मॉक क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। क्या करना है ध्यान से सुन लीजिएगा। आप में से जितने लोग ऐसे हैं जिनको इन क्लासेस के लिंक नहीं मिल पाते, तो आज ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है वीडियो के जस्ट नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है वहां पे लिखा होगा फॉलो मी ऑन अनअकैडमी, उसके जस्ट आगे मैंने अनअकैडमी का लिंक शेयर करवा दिया है, तो आप वहां पे जाइएगा, उस पर क्लिक करिएगा, आप डायरेक्टली मेरी प्रोफाइल पे पहुंच जाओगे। ठीक है, चलो शुरुआत करी जाए भैया, सब आ गए? Good morning, good morning, good morning to all. Shinku, Rampal, Tanmay, Amrit, Vinod, Kajal, Narendra, Vikas, Priya, Sana, Rohit, Rahul, Neelam, good morning, good morning, good morning. Thank you Vipin. यार एक बार से लाइक और शेयर मारो फटाक से, इसको लाइक और शेयर करते जाइएगा, फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करो फटाक से, ठीक है। चलो अच्छा, अब देखो कल जो मैंने आपको सबसे पहला सवाल दिया था उसके बारे में बात कर लेते हैं। कल मैंने होमवर्क में आपको पूछा था यहाँ पे लक्ष्मण सिंह, अभी हाल ही में इनकी डेथ हुई है, ये क्या थे, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से फील्ड से इनका नाम जुड़ा हुआ था, तो ये आर्मी पर्सनल थे। इनको वीर चक्र अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है और अभी हाल ही में इनकी डेथ हो गई है। ये कहाँ से बिलोंग करते थे? तो ये पंजाब से बिलोंग करते थे। अब देखो एक चीज मैं आपको यहीं पर बता दूं, कभी भी एग्जाम में अगर ऐसे सवाल पूछे जाएंगे तो सिर्फ आपको यहाँ पे क्या याद रखना है, नाम याद रखना है और वो कौन से फील्ड से बिलोंग करते थे, सिर्फ इतना आपको पता होना चाहिए। और ये क्वेश्चन जो है या तो सिर्फ आपके एसएससी में आएगा, आपके बैंकिंग में पूछेंगे या फिर रेलवे में। इसके अलावा ये जो सवाल है किसी और एग्जाम में आपसे पूछा नहीं जाएगा। दूसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था H1B visa के बारे में। मेरा सवाल आपसे ये था कि जो यूएसए है उसने H1B visa जो है इसको अभी हाल ही में सस्पेंड कर दिया है, क्या रीजन है, क्यों है, क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। देखो H1B visa जो होता है ये यूएसए के द्वारा दिया जाता है। कौन सी कंट्री प्रोवाइड करती है? यूएसए प्रोवाइड करती है। अलग अलग कंट्रीज को ये वीजा प्रोवाइड किया जाता है। किसको प्रोवाइड किया जाएगा ये वीजा? तो जितने भी ऐसे लोग हैं जो IT sector के अंदर काम करते हैं और यूएसए के अंदर आके अगर वो काम करना चाहते हैं तो इनको ये वीजा दिया जाता है। अब यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप ने क्या बोला कि हमारे यहाँ पर कोविड-19 के जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो बाहर के देशों से हमारे देश में आ रहे हैं। जब बाहर के देशों से हमारे देश में आएंगे तो ऑब्वियस सी बात है अगर उनको कोविड होगा तो हमारे यहाँ पे भी जो कोविड के केसेस हैं वो क्या होंगे, बढ़ते चले जाएंगे। तो इन्होंने बोला कि ये जो वीज़ा है इसको मैं पूरी तरीके से बैन कर रहा हूँ। कब तक के लिए? 31 दिसंबर 2020 तक के लिए इसके ऊपर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है। सबसे ज़्यादा सफ़र कौन सी कंट्री करने वाली है ये भी बता दें। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होने वाली है वो इंडिया के लिए होगी, क्योंकि आपको भी ये चीज़ पता है कि हमारे यहाँ पे जितने भी लोग ऐसे हैं जो IT sector में काम करते हैं, मैक्सिमम की जो पॉपुलेशन होती है वो H1B visa के द्वारा ही यूएसए के अंदर काम कर रही होती है। अब ये वीज़ा ही नहीं प्रोवाइड किया जाएगा। जब ये वीज़ा ही नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, एक तो वैसे ही जॉब नहीं है, और जो बेचारे वहाँ जॉब कर भी रहे थे अगर वो यहाँ पर हैं तो बेचारे जा नहीं पाएंगे, और नया वीज़ा यहाँ पे आपको अप्लाई करने के भी चांसेस बिल्कुल ही बंद कर दिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक सिचुएशन क्रिएट हुई। अच्छा, इससे एक चीज़ और याद आई, पॉइंट जरा ध्यान से सुन लीजिएगा। गुड मॉर्निंग भाई Govind, Mangesh, Deepti, Babul, Akshay, Vishnu, good morning Radhika, Kartik. अच्छा, अब देखो यहाँ पर चाइना का कल एक पॉइंट आया था तो मैंने सोचा कि इसको यहीं पर डिस्कस कर लिया जाए। चाइना जो है इन्होंने बोला है कि अब हम आर्म्स ट्रेड ट्रीटी, ध्यान से सुन लेना, इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपका, आर्म्स ट्रेड ट्रीटी, ये एक संधि होती है, इसके ऊपर हम साइन करने जा रहे हैं, ऐसा चाइना ने बोला है। मतलब समझ सकते हो कि किसी भी ट्रीटी के ऊपर अगर चाइना साइन करने जा रहा है तो इसका रीजन क्या हो सकता है, इसके प्लस भी होंगे और इसके निगेटिव्स भी होंगे, क्योंकि चाइना कोई भी काम बिना मतलब के तो नहीं करता। अब देखो, पहले तो ये पता हो कि ट्रीटी कहती क्या है, तो जरा सुनिएगा इस चीज को ध्यान से समझ लीजिएगा कि इस ट्रीटी में क्या कहा जाता है। ये जो ट्रीटी है इसको लाया गया था कब, दिसंबर 2014 में ट्रीटी बनाई गई थी, ठीक है। ये जो संधि थी ये बनाई गई थी। इसमें ये बोला जाता है कि कोई भी कंट्री है, कोई भी कंट्री XYZ, कोई भी कंट्री जो है वो किसी भी देश को किसी भी तरीके का वेपन या फिर किसी भी तरीके का जो आर्म होता है वो सप्लाई नहीं किया जाएगा, ताकि पूरे नेशनल लेवल पर नहीं, पूरे इंटरनेशनल लेवल पर जो पीस है और सिक्योरिटी है वो मेंटेन रखी जा सके। कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि चाइना जो है अब वो पूरे वर्ल्ड में शांति चाहता है। Point to be noted, China जो है अब वो पूरे वर्ल्ड में शांति चाहता है, जिसके लिए चाइना ने बोला है कि आर्म्स ट्रेड ट्रीटी जो है इसके ऊपर हम साइन करने जा रहे हैं और किसी भी कंट्री को हम किसी भी तरीके का जो वेपन है वो सप्लाई नहीं करेंगे। और हम अभी तक जिस भी देश को यहाँ पे वेपन वगैरह सप्लाई करते थे वो सिर्फ सोवरेन कंट्री होती थी, मतलब वो अपनी इच्छा से ही चीज़ों को हमसे लेती थी, हम ज़बरदस्ती उनको कोई भी चीज़ नहीं प्रोवाइड करते थे, ऐसा चाइना के द्वारा कहा गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो ट्रीटी है ना, 2019 में जब यूएसए को बोला गया था कि भैया इस ट्रीटी को साइन कर दो, यूएसए ने बोला ना, मैं तो साइन नहीं कर रहा भैया, मैं तो यहाँ पे क्या करूंगा, एक्सपोर्ट करूंगा ही करूंगा। आपको मालूम भी होगा कि यूएसए ने इंडिया को अपाचे, चिनोक, ये जितने भी आपके हेलीकॉप्टर्स वगैरह हैं या जितने भी एयरक्राफ्ट वगैरह अभी इंडिया खरीदता जा रहा है वो सारे के सारे कहाँ से आ रहे हैं, यूएसए से आ रहे हैं या फिर फ्रांस से आ रहे हैं, राफेल फ्रांस से ही तो आ रहा है। तो ये जो ट्रीटी है इसके ऊपर अब चाइना साइन करने जा रहा है। तो ये न्यूज़ का पार्ट बना हुआ है, तो हमारे लिए ज़रूरी था कि एक बार हमारी नॉलेज में ये चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। चलो अच्छा, तो this point is important, मतलब China can do anything, China can do anything, इनका तो वैसा वाला है। चाइना और शांति है ना, दोनों साथ साथ तो नहीं रह सकते। तो चलिए ये बात हो गई, इसके बारे में हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन कर लिया है। चलो अब आते हैं यहाँ पे, देखो काफी सारे लोगों ने आंसर भी किया था और प्लीज आंसर को थोड़ा डिटेल में किया करिए। अब आ जाओ न्यूज़पेपर के पार्ट पे। न्यूज़पेपर के पार्ट में सबसे पहला जो स्टेटमेंट बना है वो है Pakistan remains on grey list of terror financing watchdog FATF। देखो FATF क्या है ये, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। जल्दी से बताना इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है इसका गठन किया गया था कौन से ईयर में, 1989 में, और इसको फॉर्म किया गया था G7 के देशों के द्वारा। G7 के मैंने आपको बताया था जीजा जी कई बार इटली गए, ये मैंने आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताई थी ताकि आपको सारे के सारे जो देश हैं वो याद हो जाए। ये याद रखिएगा कि इसको इसके द्वारा बनाया गया। अभी हाल ही में इसकी एक बैठक हुई थी, ठीक है। इसकी जो बैठक हुई वो यूरेशियन थी, यानी कि जो यूरेशियन ग्रुप है उसकी बैठक का आयोजन किया गया था अभी हाल ही में, कहाँ पर, पेरिस के अंदर, क्योंकि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पेरिस के अंदर लोकेटेड है। अब इसके अंदर क्या होता है, इसका काम क्या होता है, दो काम करता है। पहला काम होता है मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना।
मतलब जितना भी पैसा ब्लैक मनी होता है उसको जो व्हाइट मनी में कन्वर्ट किया जाता है उसको रोकने का काम कौन करता है? FATF करता है। दूसरा काम क्या होता है? आतंकवाद को बढ़ाने के लिए अलग अलग देशों के द्वारा जो फंडिंग करी जाती है, टेररिज्म को बढ़ावा देने के लिए जो फंडिंग करी जाती है, उस फंडिंग को कंट्रोल करने का काम भी कौन करता है? FATF करता है। Paris Paris Paris, very nice है। ग्लैंड में है दीपक, नहीं, हाँ Deepak Sharma, please corrected. Gland में आपको IUCN का हेडक्वार्टर मिलता है। अच्छा एक चीज और, अब यहाँ पे पॉइंट ये आता है कि जो FATF की लिस्ट है इसमें आपको दो कैटेगरी मिलती हैं, एक होती है ग्रे लिस्ट, एक होती है ब्लैक लिस्ट। अगर किसी भी कंट्री को ब्लैक लिस्ट में रखा जाता है, फॉर एग्जाम्पल नॉर्थ कोरिया, तो इनको किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से फंडिंग नहीं मिल पाती। फॉर एग्जाम्पल IMF हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया। लेकिन अगर किसी को भी ग्रे लिस्ट में रखा जाता है तो इनको फंडिंग मिलती तो है, लेकिन काफी ज्यादा यहाँ पे इनको जद्दोजहद करनी पड़ती है। किसी भी कंट्री को अगर ग्रे लिस्ट में रखा जाता है इसका मतलब है कि उस देश को यहाँ पे वार्निंग दी गई है। क्या वार्निंग दी गई है? लेकिन अगर किसी को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया, मतलब भैया वार्निंग का समय हो गया खत्म, अब तुम चल दो जरा इस वाली लिस्ट के अंदर। Pakistan again in the grey list. अब ये चीज देखो थोड़ा सा सरप्राइजिंग हो जाती है कि पहले भी यहाँ पर आपको पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में मिला था, फरवरी में भी जब बैठक हुई थी तो भी ये ग्रे लिस्ट में थे, फिर बोला कोविड-19 चल रहा है हम बैठक नहीं कर पाएंगे, FATF ने कह दिया, और फिर अब चौथी बार जब कहानी आई तो इन्होंने फिर से बोल दिया कि ये ग्रे लिस्ट के अंदर। मतलब कितनी वार्निंग देना चाहते हो। तो यहाँ पे जो काम कर रहा है वो है चाइना फैक्टर। कैसे चाइना फैक्टर? देखो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है G7। G7 की बात कर लो या फिर अगर हम UN की बात करें तो UN में 5 परमानेंट मेंबर होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर भी जो चाइना की पावर है वो आपको काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिलती है। ये जो ग्रुप आपको नजर आ रहा है ना, इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो 5 जो कंट्रीज हैं उनके पास वीटो पावर भी होती है जब हम यूएन के केस में बात करते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए कि कौन सा ग्रे लिस्ट में है, कौन सा यहाँ पे ब्लैक लिस्ट में है और कौन सी ऐसी कंट्री है जो अभी कुछ टाइम पहले ही ग्रे लिस्ट में से बाहर हुई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उत्तम, करेक्ट, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे आपने बता ही लिया, हाँ बिल्कुल सही। यहाँ पे देखो ये चीज ध्यान रख, अच्छा ब्लैक लिस्ट में नॉर्थ कोरिया हो जाएगा आपका, ईरान भी इसका पार्ट बना हुआ है, नॉर्थ कोरिया और ईरान, ठीक है, नॉर्थ कोरिया एंड ईरान जो है वो इसके पार्ट बने हुए हैं जो आपको मिलते हैं किसके अंदर, FATF की ब्लैक लिस्ट के अंदर। अब यहाँ पे अगर पूछा जाए कि कौन सी ऐसी कंट्री है जो अभी कुछ टाइम पहले ही ग्रे लिस्ट में से बाहर हुई है, तो वो कंट्री कौन सी हो जाएगी? श्रीलंका होगी। तो अब यहाँ से एग्जाम में देखो क्या क्या पूछा जाएगा। नोट्स बनाने का सबसे बेस्ट तरीका, पहला इसका फुल फॉर्म याद कर लो, दूसरा इसके फंक्शन क्या होते हैं, तीसरा ये बनाया कब गया है, चौथा इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, पांचवा कितनी लिस्ट है, और यहाँ पे छठा पॉइंट क्या हो जाएगा, कौन कौन से लिस्ट के अंदर आता है। सिर्फ इतनी चीजें याद रखना। अच्छा एक चीज और, अगर पूछा जाता है आपसे FATF की जो एशिया पैसिफिक वाली लिस्ट है, एशिया पैसिफिक वाली जो लिस्ट है उसमें पाकिस्तान कौन से लिस्ट में आता है, तो भैया उसमें पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में आता है। शब्दों का खेल हो जाएगा अगर सवाल को आपने सही से नहीं समझा। अगर सवाल में सिंपली पूछा गया है FATF की लिस्ट में पाकिस्तान कौन सी कैटेगरी में आता है, तो आंसर ग्रे लिस्ट मार्क करके आना। लेकिन अगर उसमें कंडीशन लगा दी जाती है एशिया पैसिफिक, तो आंसर क्या मार्क करके आओगे, ब्लैक लिस्ट मार्क करोगे, ठीक है।
क्या हो गया तन्मय और दीप्ति, क्या लड़ाई कर रहे हो तुम लोग? चलो पढ़ाई करो यार, लड़ाई बाद में करना। यार एक बार से सेशन को जरा लाइक और शेयर मार दीजिएगा। अमिताभ, ओके। अब देखो यहाँ पे दूसरी जो न्यूज आई है भैया, देखो यहाँ पे इसको याद मत करना, मैं पहले ही बोले दे रही हूँ। आईएमएफ के द्वारा बोला गया है कि जो इंडिया की जीडीपी रहेगी वो कॉन्ट्रैक्ट करेगी। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब कम हो जाएगी, कितना? 4.5%। एग्जाम में आपसे ये नहीं पूछा जाएगा क्योंकि जितनी भी जीडीपीज वगैरह यहाँ पे रिलीज करी जा रही है वो बहुत ज़्यादा वेरी कर रही हैं। लेकिन इतना याद रख लेना कि जीडीपी का मतलब क्या होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि पूरे एक फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर का मतलब क्या हो गया, 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च के बीच में जितने भी फाइनल प्रोडक्ट बना के तैयार किए गए हैं उनके ऊपर कैलकुलेट किया जाता है किसको, जीडीपी को। और जब हम जीडीपी कैलकुलेट करते हैं तो किसी भी चीज़ का रिपीटेशन नहीं होता, मतलब अगर एक चीज़ को हमने काउंट कर लिया है तो उसको दोबारा काउंट नहीं किया जाता है। इंडिया की जीडीपी अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस ने अलग अलग बताई हुई है। और एक चीज़ और बोली गई है, इंडिया की जो जीडीपी रहने वाली है उसके बारे में हम एक चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। देखो अभी एक लिस्ट आई है वर्ल्ड बैंक की। वर्ल्ड बैंक की उस लिस्ट के हिसाब से ये बोला गया है कि जो इंडिया है वो टॉप 3 कंट्रीज में आता है और इंडिया की जो रैंकिंग है वो क्या है, नंबर 3 पे है। नंबर 1 पे आपको चाइना मिलेगा और नंबर 2 पे कौन सी कंट्री है, यूएसए है। क्या है ये चीज, तो जरा हम बात कर लेते हैं। देखो purchasing power parity, purchasing power parity का मतलब यहाँ पे ये होता है कि इसको कैलकुलेट किया जाता है जीडीपी के अंदर। क्या मतलब होता है, जैसे कि सपोज करो यहाँ पर परचेजिंग पावर पैरिटी का मतलब है कि अगर सपोज $1 में, ठीक है, या हम ऐसे इसको समझ लेते हैं कि किसी भी कंट्री के अंदर अगर 75 रुपीस में एक चॉकलेट मिलती है तो उतने ही 75 रुपीस में आपको इंडिया के अंदर भी एक चॉकलेट देखने को मिलेगी। यानी कि जो परचेजिंग पावर है, हर एक पर्सन की जो परचेजिंग पावर है हर एक कंट्री के अंदर वो कैसी है, सेम है, सिमिलर है, उसे हम क्या बोलेंगे, परचेजिंग पावर बोलेंगे। और कोई भी व्यक्ति कितना सामान खरीद सकता है, कोई भी व्यक्ति अपनी जरूरत का कितना सामान खरीद सकता है, उसको हम क्या बोलते हैं, परचेजिंग पावर पैरिटी में काउंट किया जाता है। परचेजिंग पावर पैरिटी के आधार पर ही यहाँ पे जीडीपी को कैलकुलेट भी किया जाता है। तो ये अभी जो वर्ल्ड बैंक ने लिस्ट निकाली है परचेजिंग पावर पैरिटी के ऊपर, इसमें नंबर 1 पे जो कंट्री रही है वो कौन सी है, चाइना है, नंबर 2 पे यूएसए है और नंबर 3 पे कौन सी कंट्री है, इंडिया है। तो अगर ऐसा सवाल पूछा जाए तो आंसर कर लेना प्लीज, इसको गड़बड़ करके मत आना क्योंकि कई बार ऐसे छोटे मोटे क्वेश्चन जो हैं वो आपसे कर लिए जाते हैं। धर्मेंद्र, वीटो पावर का मतलब होता है आपकी स्वेच्छा। स्वेच्छा का मतलब है कि यहाँ पर अगर कोई भी कानून पारित कराना होगा यूएन के अंदर तो इन पांचों देशों की सहमति होना अनिवार्य होता है। अगर इनमें से कोई भी एक कंट्री ये बोल देता है कि नहीं ये इसका हिस्सा नहीं होगा, that means उस कंट्री को वहां से बाहर कर दिया जाता है। पांचों की सहमति होनी चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यूएन में अगर अभी हम देखें तो जो 5 सीटों के ऊपर इलेक्शंस हुए थे नॉन परमानेंट सीट में, उसमें इंडिया को तो सीट मिल गई, लेकिन जब हम परमानेंट सीट की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाता है, परमानेंट सीट में इंडिया को जगह नहीं मिल पाती।
कल अभी देखो, कल जब रशिया के बारे में डिस्कशन हुआ था तो रशिया ने भी बोला है कि इंडिया को परमानेंट मेंबर होना चाहिए यूएन का, बट कहानी वही आ जाती है, ये जो चाइना बैठा है ना, ये कभी अलाउ नहीं करेगा इंडिया को कि तुम आ जाओ यहाँ पे इसका हिस्सा बन जाओ। और पता है एक मजेदार बात और है, ये जो चाइना यूएन के अंदर परमानेंट मेंबर बना था ना, ये इंडिया की दया पे ही बना था, और आज ये हालात हो गए कि ये चाइना ही है जो हम लोग को उसका परमानेंट मेंबर नहीं बनने दे रहा है। तो this is the situation जो हम लोग यहाँ पे फेस कर रहे हैं। खैर चलो कोई नहीं, तो ये बात होगी। I hope Dharmendra आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। अब Barack Obama, OMG, okay Pramod correct. चलिए अच्छा, अब आईएमएफ आया है तो आईएमएफ के बारे में कुछ पॉइंट्स जो हैं वो हम डिस्कस कर लेते हैं। नीरज गुड मॉर्निंग, कोई बात नहीं बच्चा लेट हो गया हो तो कोई बात नहीं। सना करेक्ट। देखो आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे, वॉशिंगटन डीसी के अंदर है, और इसके साथ में ये भी याद रख लीजिएगा कि इसकी हेड कौन है, क्रिस्टियाना जॉर्जिवा। कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं, तो ये बुल्गारिया से बिलोंग करती हैं। अगर बेल्जियम पूछा जाएगा तो बेल्जियम कंट्री जो है ये फीफा की रैंकिंग में नंबर 1 पे आती है, और फीफा की रैंकिंग में इंडिया की जो रैंकिंग है वो 108 है। ठीक है, चलो तो यहाँ पे आते हैं ऑर्गेनाइजेशन में। ऑर्गेनाइजेशन में आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं United Nations Relief and Work Agency. क्या है ये, जरा हम इसके बारे में बात करते हैं। देखो ये एक ऐसी एजेंसी है जो यहाँ पे रिफ्यूजीज के लिए काम करती है। ठीक है, अगर हम लोग देखें तो पैलेस्टीन का जो एरिया है वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा रिफ्यूजीज वगैरह मिलते हैं ना, तो यहाँ इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंडिया ने अभी डिसाइड किया है कि ये कुछ डोनेशन दे रही है। इंडिया ने डिसाइड किया है कि ये कुछ डोनेशन प्रोवाइड कर रही है। कितना, 10 मिलियन यूएसडी डॉलर का डोनेशन किया जाएगा आने वाले अगले 2 सालों के लिए। हमें क्या याद करना है, हमें सिर्फ ये अमाउंट पता होना चाहिए, इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा। एग्जैक्टली 189 मेंबर्स हैं आईएमएफ के अंदर, बिल्कुल करेक्ट। इसके बाद में देखो इसका फुल फॉर्म हो गया। अब इसको बनाया कब गया था, तो 1949 में इसका गठन <clears throat> किया गया था। ठीक है, काम क्या करेगा, तो यहाँ पे मैंने अभी आपको क्या बताया, रिलीफ एंड ह्यूमन डेवलपमेंट, किसका, पैलेस्टीन के रिफ्यूजीज का। अभी अगर आपको ध्यान आ रहा हो तो हम लोगों ने रिफ्यूजी डे मनाया था, है ना। क्या मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि कौन सा वो दिन था जिस दिन पूरे वर्ल्ड में रिफ्यूजी डे सेलिब्रेट किया गया था? फटाक से कमेंट सेक्शन में लिख के आंसर करो। <coughs> करेक्ट राम, राहुल राइट, बिल्कुल सही है। जल्दी से क्वेश्चन का आंसर करो। आकाश, आकाश आप अगर इस टाइम पे क्वेश्चन पूछोगे तो पता है कमेंट बहुत तेजी से जाते हैं, हर एक क्वेश्चन यहाँ पे रीड नहीं हो पाता, इसीलिए बोलते हैं टेलीग्राम पे सवाल पूछ लिया करो, वहां पे आपको जवाब मिल जाया करेगा। चलिए जल्दी से आंसर करके बताओ। वो देखो कुछ लोगों का अब गुड मॉर्निंग हो रहा है, भैया सेशन में समय पर आ जाया करो, जरूरी होता है कि क्लास में आप टाइमली आ जाया करें। चलिए जल्दी जल्दी आंसर करके बताओ, यहाँ पे आंसर क्या बनेगा। अगर आपसे पूछा जाए इसके बारे में तो आंसर क्या रहेगा? रिफ्यूजी डे किस दिन मनाते हैं?
अब देखो एक चीज यहाँ से याद रखनी है हमको कि ये तो हो गया कि इसकी फॉर्मेशन कब हुई। अब दूसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, अमान, जॉर्डन के अंदर इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है। जॉर्डन की कैपिटल क्या है, अमान हो जाएगी। एक चीज और, ये जब हम रिफ्यूजीज बोल रहे हैं तो रिफ्यूजीज में कौन कौन आ जाएगा यहाँ पे, जितने भी जॉर्डन के अंदर Lebanon, Syria, West Bank including East Jerusalem and Gaza Strip, ये जो पूरा एरिया है यहाँ पे जितने भी रिफ्यूजीज रहते हैं उन सब के लिए फंडिंग किया जा रहा है, किसके द्वारा, इंडिया के द्वारा। रिफ्यूजी का मतलब होता है शरणार्थी। शरणार्थी का मतलब हो गया कि कोई भी पर्सन अगर किसी कंट्री में रहता है लेकिन वहां पर उसका शोषण हो रहा हो, उसको चीजें ना मिल रही हो, उसको कोई भी राइट ना मिल रहे हो, तो वो क्या करता है, वहां से माइग्रेट करके दूसरी कंट्री में चला जाता है और वहां पे जाके वो शरण ले लेता है। उसको हम क्या कहते हैं, रिफ्यूजी का नाम दिया जाता है। ठीक है, आंसर नहीं आया अभी तक। कौन सा दिन होता है भैया? उत्तम, ठीक है, तन्मय, ठीक, ओके, सना, करेक्ट। चलो भैया बता दिया, गरीमत है, तुम लोगों ने आंसर कर लिया है, 20 जून रहेगा इसका करेक्ट आंसर। तो यहाँ पे आपको 3-4 पॉइंट याद रखने हैं। पहला पॉइंट क्या हो जाएगा, इसका फुल फॉर्म, इंडिया ने कितना अमाउंट यहाँ पे डोनेट किया हुआ है। नेक्स्ट हो जाएगा कौन कौन से एरियाज है जिसके लिए डोनेशन किया जाता है, और चौथा हो जाएगा कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इसराइल और जॉर्डन के बीच में आपको एक सी देखने को मिलता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में उसका आंसर करो कि वो सी कौन सा है। इसराइल और जॉर्डन के बीच में कौन सा सी देखने को मिलता है। चलो आ जाओ यहाँ पे सवालों पे, सवालों का सिलसिला करते हैं यहाँ से शुरू। गुड मॉर्निंग अविनाश भाई, good morning, good morning. Okay, target by chance, straight के ऊपर एक क्लास, जल्दी उसके ऊपर भी क्लास लेंगे। चलो पहला सवाल यहाँ पे क्या है, कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट अभी हाल ही में शुरू किया गया है नामाकाल नाम की जगह पर। सवाल में पूछा जा रहा है कि ये जो लोकेशन है ये कौन से स्टेट में आपको देखने को मिलती है, तो स्टेट का नाम क्या हो जाएगा, तमिलनाडु के अंदर ये लोकेशन रहेगी। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब लिखे हुए हैं इतने सारे ऑप्शन, तो पहले हम लोग थोड़ा ऑप्शन के साथ खेलेंगे, फिर आ जाएंगे इस न्यूज पे। देखो सबसे पहले उत्तराखंड चलते हैं। उत्तराखंड के सीएम कौन है, त्रिवेंद्र रावत जी हैं। यहाँ की गवर्नर कौन हो जाएंगी, बेबी रानी मौर्य। यहाँ पर स्नो लेपर्ड्स के लिए कंजर्वेशन सेंटर बनाया जा रहा है और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जिसका पुराना नाम हेलीज नेशनल पार्क है, वो इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क रहेगा। कौन सी रिवर के किनारे पर है, तो रामगंगा नदी के किनारे पर इसकी लोकेशन मिलेगी। चार धाम के लिए अभी रिसेंटली ये बोला गया है कि जो BRO है हमारा, यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसके द्वारा एक पूरा का पूरा यहाँ पे रेलवे ट्रैक बनाया जा रहा है। बहुत बढ़िया, Tamil Nadu, very nice. Good morning Abhishek भैया, क्लास में प्लीज समय पर आ जाया करिए। अगला देखो, होप नाम का जो एक पोर्टल था वो यहाँ पे उत्तराखंड में शुरू किया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पे जितनी भी चीजें देखो बताते जाना, याद रखिएगा। उत्तराखंड का जो पूरा एरिया है, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट जो आपको मिलती है, उसको अभी हाल ही में नेपाल ने अपने मैप के अंदर इंक्लूड किया है। तीन जगह हैं जो नेपाल ने अपने मैप में इंक्लूड करी है। पहला हो जाएगा लिपुलेख, दूसरा हो जाएगा लिम्पीधौरा और तीसरा हो जाएगा काला पानी। ये तीन वो जगह हैं जो नेपाल ने अपने मैप में इंक्लूड करी है। यहाँ पे उत्तराखंड के कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपको ये लोकेशन मिलती थी, पिथौरागढ़ वाले एरिया में। अगर पूछा जाए माना पास या फिर लिपुलेख जो है ये दर्रे कहाँ पर हैं, तो आंसर बन जाएगा उत्तराखंड।
लिपुलेख से लेके पूरा कैलाश मानसरोवर तक एक रास्ता बनाया जा रहा था। अप्रॉक्स 80 to 90 kilometres का वो पूरा एरिया था, जिसको लेके अभी इंडिया और नेपाल के बीच में विवाद हो गया था। इंडिया और नेपाल के बीच में जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम क्या है? सूर्य किरण। तो ये पूरी बात मैंने कर ली उत्तराखंड के बारे में। अब जरा चलते हैं यहाँ पे गुजरात। गुजरात चलते हैं और गुजरात में यहाँ पे अगर देखा जाए तो सीएम कौन है? विजय रूपानी जी। लेकिन हमें याद क्या करना है, स्टेट फूड सर्वे जो अभी जारी किया गया था उसमें नंबर 1 पे जो स्टेट रहा है वो कौन सा है? गुजरात है। और composite water management act, composite water management का जो सर्वे हुआ था उसमें भी नंबर 1 पे रहने वाला स्टेट कौन सा रहेगा? गुजरात रहेगा। यहीं पर सुजलाम सुफलाम नाम की भी एक योजना शुरू करी गई थी, जिसके अंदर मनरेगा के जो वर्कर्स हैं उनको काम प्रोवाइड करने की बात कही गई थी। अब आ जाओ ओडिशा। ओडिशा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। यहाँ के गवर्नर कौन हो जाएंगे? गणेशी लाल जी हैं। जगन्नाथपुरी रथ यात्रा, भैया इसके ऊपर एक स्टैटिक का क्लास मैंने सुबह 5 बजे लिया है, नहीं देखा क्लास तो प्लीज देख जरूर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है वो। अब देखो जगन्नाथपुरी रथ यात्रा जो है वो अभी शुरू करी गई है, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ आप इसको फॉलो कर सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन हो जाएंगे यहाँ पर? SA Bobde जी। कौन से नंबर के सीजीआई हैं? तो that will be 47th number. समझ गए? चलो अब आ जाओ इस न्यूज की बात करते हैं। देखो यहाँ पे जो यहाँ के सीएम है, कहाँ के सीएम है? तमिलनाडु के जो सीएम है इद्दापादी जी, इनके साथ में मिलके union minister of petroleum and natural gas जिनका नाम क्या है? धर्मेंद्र प्रधान जी, इनके द्वारा यहाँ पर एक ऐसा सेंटर खोला गया है। एग्जाम में आपसे ये जगह भी पूछी जा सकती है और धर्मेंद्र प्रधान जी का नाम भी पूछा जा सकता है, तो बी प्रिपेयर्ड, आपको मालूम होना चाहिए। इसकी कैपिटल चेन्नई। भैया चेन्नई के अंदर लॉकडाउन चल रहा है। अरे हाँ, चेन्नई से लॉकडाउन से याद आया, जो वेस्ट बंगाल है वहां पे तो 31 जुलाई तक के लिए लॉकडाउन हो गया। कहाँ गए आज वेस्ट बंगाल वाले, आए नहीं क्या एक भी? करेक्ट विकास, बिल्कुल करेक्ट। या सेशन को एक बार से फटाक से एक बार और शेयर मार दो अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि बाकी लोग भी यहाँ पे जुड़ पाए सेशन में। अब देखो यहाँ पे गवर्नर कौन हो जाएंगे? बनवारी लाल पुरोहित जी रहेंगे। इसका गठन कब हुआ है? 1950 में। और यहाँ पे जो विधानसभा है उसमें कुल सीटें कितनी है? 235 है। मेतुर डैम बना हुआ है कावेरी नदी के ऊपर। Mukurthi national park, Mudumalai national park, Indira Gandhi Guindy national park and gulf of Mannar national park, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान आपको तमिलनाडु के अंदर मिलेंगे। अच्छा, एक और वहां पे स्टेट का नाम लिखा हुआ था, वो स्टेट कौन सी थी? राजस्थान। अभी देखो राजस्थान में क्या हुआ। राजस्थान के जो सीएम है अशोक गहलोत जी, इनके द्वारा बोला गया है कि जल्दी एक स्कीम आने वाली है राजस्थान के अंदर, जिसका नाम होगा यहाँ पे किसके नाम पे? इंदिरा गांधी जी के नाम पे उसका नाम रखा जाएगा। नाम क्या रहेगा? इंदिरा रसोई योजना। क्या नाम होगा इसका? इंदिरा रसोई योजना, ये इसका नाम दिया जाएगा। अब ये है क्या? देखो इसमें बोला गया है कि जो राज्य सरकार है वो टोटल यहाँ पे 100 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट करेगी इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर, जिसमें ये चीज़ ध्यान रखी जाएगी कि जितने भी गरीब लोग हैं, जितने भी पुअर लोग हैं, उन सभी लोगों को यहाँ पर जो खाना प्रोवाइड किया जाता है, जो फूड प्रोवाइड किया जाता है, वो न्यूट्रिशन से भरा हुआ होना चाहिए। न्यूट्रिशन का मतलब क्या हो गया? उसमें आयरन हो, प्रोटीन हो, कैल्शियम हो, ये सारी चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए। तो इस स्कीम को कहाँ पे शुरू किया जाएगा? राजस्थान के अंदर इसकी स्टार्टिंग करी जाएगी। अभी अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, जल्दी अनाउंस हो जाएगा और जैसे ही अनाउंस होगा आपके यहाँ पे इसके बारे में और डिटेल में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। देखो इसका यहाँ पे ये भी बोला गया है कि हम इसके अंदर, इस योजना के अंदर एक थीम भी लेकर आ रहे हैं, या हम कह सकते हैं कि हमने एक प्लेज ली है, हमने एक शपथ ली है, नो वन स्लीप्स हंग्री, यानी कि कोई भी ऐसा व्यक्ति राजस्थान के अंदर नहीं होना चाहिए जो भूखा सोए, ये बोला गया है राजस्थान की सरकार के द्वारा। तो let's see कितनी ज्यादा ये इफेक्टिव होती है। ठीक है, अगले सवाल पे आओ, question number 2। Okay, Sandeep is from West Bengal only. हाँ भैया यही हो गया, 31 जुलाई तक लॉकडाउन हो गया वहां पर। हाँ जी, अगला सवाल, अगले क्वेश्चन का आंसर करो। सवाल में पूछा जा रहा है Yukti 2.0 platform launches recently, it is related to what. आपको बताना है कि जो युक्ति 2.0 प्लेटफॉर्म है वो इनमें से किस चीज के साथ जुड़ा हुआ है। Exactly, very nice Sonakshi, Ajay, Kavita, happy boy, Sameer, Diksha, Deepa, Khushboo, Pramod, Akshay, right. अब देखो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एजुकेशन पोर्टल है ये। अब ये काम क्या करेगा, देखो इसका काम क्या होता है कि ये एक तरीके का ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स को क्या काम करना है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म क्रिएट किया गया है जहां पर आपको इनोवेटिव काम करने हैं और इसके साथ में एंटरप्रेन्योरशिप को भी बढ़ावा देना है। ये काम करने के लिए क्या बनाया गया है, युक्ति 2.0 प्लेटफॉर्म को दोबारा से लॉन्च किया गया है। युक्ति का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, Young India compacting Covid with knowledge, technology and innovation. ये जो पोर्टल है इसमें ये ध्यान दिया जाएगा कि जितने भी यंगस्टर्स हैं वो सारे के सारे इसके अंदर पार्टिसिपेट करें, जितनी भी नॉलेज है उसको स्प्रेड करें, टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा आप यहाँ पे सीख सकते हो, दूसरों को सिखा सकते हो, इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है। देखो कोविड के चलते क्या हो रहा है, हर एक चीज़ जो है वो ऑनलाइन मोड पे हो रही है, चाहे आपके स्कूल्स हो जाएं, चाहे आप लोगों के जो भाई बहन है उनके स्कूल ले लो, उनके क्लासेस ले लो, घर पे बैठते हैं उसके बाद खुद तो पढ़ते हैं और पूरे घर वाले भी पढ़ते हैं, ये सच्चाई है, खुद तो पढ़ते हैं और पूरे घर वाले भी पढ़ते हैं। मेरे घर में भी यही होता है कि हम पढ़ा रहे हैं और मेरे पूरे घर वाले सुन रहे होते हैं कि अच्छा ये क्या क्या पढ़ाती चली जा रही है। तो ये चीज़ होती है यहाँ पर। ये हो जाएगा युक्ति का फुल फॉर्म। किसने लॉन्च किया, जरा हम यहाँ पे कुछ बात कर लेते हैं। देखो युक्ति जो है इसमें दो चीजों का ख्याल रखा जाएगा, इनोवेशन एंड दूसरा क्या हो जाएगा, एंटरप्रेन्योरशिप इन एजुकेशन फील्ड। ठीक है, ये दो इसके ऑब्जेक्टिव होंगे। लॉन्च किसने किया है, तो यहाँ पे जो HRD minister हैं यानी कि रमेश पोखरियाल जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। रमेश पोखरियाल जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या हो जाएगी, हरिद्वार रहेगी, उत्तराखंड। अच्छा, हरिद्वार उत्तराखंड से याद आया रामदेव बाबा। रामदेव बाबा वो जो एक दवाई लेके आए थे ना, कोरोनिल, याद आई? कोरोनिल याद है कि भूल गए हो, ये बताओ। गजब, दीक्षा गुड मॉर्निंग, अब हो रहा है तुम्हारा? हाँ जी, कोरोनिल याद है ना सबको? तो बोलो यहाँ पे जल्दी से बाबा रामदेव की जय। बाबा रामदेव जो यहाँ पे दवा लेकर आए थे, तो जब इन्होंने इसके लिए लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था तो इन्होंने कहीं ये नहीं लिखा था उस लाइसेंस में कि ये जो दवा है ये कोविड-19 के लिए डेवलप करी जा रही है, जिसके चलते आयुष्मान मिनिस्ट्री के द्वारा इसके ऊपर अभी स्टे लगा दिया गया था। तो let's see कि यहाँ पे आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा क्या कंक्लूजन निकलता है। जैसे कोई भी पॉइंट आएगा वो हम लोग डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, वो यहाँ पे हरिद्वार आया तो मुझे जल्दी से याद आ गया कि हाँ हरिद्वार से जुड़ा हुआ कुछ यहाँ पे ये था। अच्छा, अब आप सोचेंगे कि यार ये जो स्कीम यहाँ पे शुरू करी जा रही है, जो प्लेटफॉर्म शुरू किया जा रहा है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है ये तो बता दिया, बट मैम हो क्यों रही है शुरू?
आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए। देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि हमारे यहाँ पर IT sector वाले बहुत हैं, कंप्यूटर नॉलेज वाले बहुत सारे लोग हैं, काफी सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास नॉलेज तो भरा पड़ा है, लेकिन किसके साथ शेयर करना है, कौन से प्लेटफॉर्म पे शेयर करना है, उनको वो नहीं पता होता। तो अब इनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जा रहा है जहां पे जाके ये अपनी सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन वगैरह वो शेयर कर सकते हैं। अगला सवाल, United Nation Public Service Day किस दिन मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा इसका 23 जून को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। अब देखो है क्या, <clears throat> UN celebrate कर रहा है ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसको सबसे पहली बार कब सेलिब्रेट किया गया था, 2003 में यहाँ पे इसको सेलिब्रेट किया गया था। कोचिंग कब स्टार्ट होगी यार, स्कूलों का पता नहीं चल रहा है तुम लोगों को, कोचिंग की पड़ी होगी, कोचिंग कब शुरू होगी? हाँ ओके, तो 2003 में इसको सबसे पहले बार सेलिब्रेट किया गया था। अच्छा, इसकी बेसिक चीज क्या होती है, यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, United Nation Public Service Day, यानी कि यहाँ पे क्या होगा कि जो हम लोग पब्लिक सर्विस करते हैं, यानी कि किसी भी व्यक्ति के लिए अगर वेलफेयर का काम करते हैं तो उसे क्या बोला जाएगा कि वो एक क्या है, पब्लिक सर्विस है। तो पब्लिक सर्विस के बारे में लोगों को अवेयर करना, लोगों को और ज्यादा जागरूक करना कि वो लोग भी ऐसा काम करें। वो मूवी देखिए ना, <clears throat> कौन सी एक मूवी आई थी, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, सलमान खान की कोई एक मूवी थी जिसमें वो नहीं बोलते हैं कि thank you की जगह आगे जाके किसी तीन लोगों की हेल्प कर देना, बिल्कुल वो वही वाली सिचुएशन यहाँ पे ही है कि पब्लिक सर्विस को यहाँ पे कम्युनिटी के अंदर किस तरीके से डेवलप करना है उसके लिए ये डे सेलिब्रेट होता है। अब देखो 21 जून को हो जाएगा आपका कौन सा योगा डे सेलिब्रेट किया जाता है। आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा जो थीम दी गई है वो क्या है, yoga at home, yoga with family. Hydrographic day कब होता है, 21 जून को। वर्ल्ड म्यूजिक डे 21 जून हो जाएगा। ओलंपिक डे कब रहेगा, 23 जून रहेगा। सवाल, मैंने आपको बताया था कि ओलंपिक में जो ये 5 रिंग होती हैं ये किस चीज को दर्शाती हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर करो। ओलंपिक में, हाँ जय हो मूवी थी, कितना तुम लोग को मूवी का नाम हम याद रहते हैं, जय हो मूवी थी, राइट। अब बबलू जी कोचिंग कब खुलेंगी कुछ नहीं पता है, तब तक घर पे हो, आराम से पढ़ो, Unacademy पे फ्री क्लासेस पढ़ो, यहाँ पे यूट्यूब पे पढ़ो, इतना सारा तो कंटेंट यार प्रोवाइड कर रहे हैं। और हाँ, आज सुबह 9 बजे एडिटोरियल भी लगा हुआ है, वीडियो के जस्ट नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है वहां पे लिखा हुआ है फॉलो मी ऑन Unacademy, और उसके आगे मेरे Unacademy का लिंक भी मैंने शेयर करवा दिया है, जाके क्लिक करना, डायरेक्टली आप मेरे प्रोफाइल पे पहुंचोगे, सारे क्लासेस मिल जाएंगे, चाहे पेड वाला क्लास हो चाहे फ्री वाला क्लास हो, ठीक है। चलो अगला सवाल, निष्ठा विद्युत मित्र योजना बताओ भैया कौन से स्टेट में शुरू हुई, आंसर करो फटाक से। हिमांशु, अच्छा जल्दी बताओ। कॉन्टिनेंट्स को दर्शाता है, बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे, बिल्कुल सही बात है। देखो इसका आंसर क्या बनेगा, एमपी के अंदर इसकी शुरुआत करी गई है। अब देखो एमपी में शुरुआत करी गई है, देखो यहाँ पे 3 स्टेट के बारे में हम बात करेंगे। एमपी के अंदर इस स्कीम को शुरू किया है, लेकिन इसमें फोकस किसको किया जा रहा है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को। इसमें क्या बोला जा रहा है कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं ना, सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होते हैं, महिलाओं का एक समूह होता है जो यहाँ पे क्या करता है, अलग अलग जगह पे जाके काम वगैरह करता है ताकि उनकी भी जो इकोनॉमी है वो यहाँ पे ग्रो करे, यानी कि उनका भी वेलफेयर हो और साथ ही साथ में यहाँ पे जो सरकार का काम होता है वो भी साथ ही साथ होता जाए। तो ये महिलाओं का एक समूह होता है जिसको हम क्या कहते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप के नाम से जाना जाता है। अब एमपी ने क्या किया है कि ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है इनके लिए एक यहाँ पे स्कीम शुरू करी गई है। क्या काम करेंगे ये, तो इसमें काम क्या किया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली। बिजली चोरी होती है, सबको पता है ना, कटिया फंसाई जाती है यहाँ पे जो बिजली चोरी होती है। दूसरा क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि बिल तो हमारे घर पे पहुंच जाता है लेकिन हम लोग उसका पेमेंट करने नहीं जाते हैं। तो ये जो दो यहाँ पे चीजें होती हैं, ये जो दो समस्याएं आपको हर एक राज्य के अंदर देखने को मिलती हैं, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप को अब यहाँ पे ये बोला गया है कि अब आप लोग इसको और भी ज्यादा बेहतर बनाने के लिए काम करेंगे, यानी कि लोगों को यहाँ पे जागरूक किया जाएगा कि अपना जो बिल है वो टाइमली पे करिए। दूसरा काम होगा कि अगर कहीं पे भी बिजली चोरी होती है तो उन सब चीज़ों के लिए जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाएगी वो सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा प्रोवाइड करी जाएगी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना, मतलब जो विमेन्स हैं उनको एक तरीके से सेल्फ डिपेंडेंट बनाना या फिर महिलाओं को एम्पावर करने के लिए इस योजना की शुरुआत करी गई ताकि वो भी यहाँ पे कुछ काम कर सकें। कुछ काम करेंगे तो उनके पास भी अमाउंट आएगा, उनके पास अमाउंट आएगा तो वो एक निर्भर व्यक्ति के रूप में पूरे राज्य के अंदर खुशी से रह सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, महिलाओं को एम्पावर करने के लिए इस योजना की शुरुआत एमपी नाम के राज्य के अंदर करी गई है। ठीक है, बात समझ में आई? ओके प्रज्ञा, बस ये हम बताने ही जा रहे थे आप लोगों को, तुम लोग बता देते हो, बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। चलिए अब देखो, ये जो स्कीम है ये एमपी के अंदर सिर्फ 16 जिलों में अभी शुरू करी जाएगी। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, महिलाओं को एम्पावर करना, उनका सशक्तिकरण करना। नेक्स्ट हो जाएगा, इसके अंदर ग्राम पंचायत जो है उनको सबसे ज्यादा पावर प्रोवाइड करी गई है ताकि जितने भी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हैं, हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो ग्राम पंचायत है वहां पे डेवलपमेंट किया जा सके, वहां पे इस तरीके की कोई भी समस्या का सामना ना करना पड़े। ठीक है, अब ये याद रख लेना कि किसके लिए है सेल्फ हेल्प ग्रुप, तो फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, SHG का फुल फॉर्म बता दो। अब देखो एमपी के अंदर जीवन अमृत योजना, दीनदयाल कमेटी, इसके अलावा चरण पादुका स्कीम, FIR आपके द्वार, ये कुछ ऐसी स्कीम है। रोजगार अभी यहाँ पे शुरू किया गया था, तो ये कुछ स्कीम्स हैं जो एमपी के अंदर अभी रिसेंटली स्टार्ट करी गई थी। एमपी के सीएम कौन हो जाएंगे, शिवराज चौहान जी, और यहाँ के गवर्नर कौन हो जाएंगे, लालजी टंडन जी रहेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। अच्छा दूसरा देखो, एक स्टेट का नाम लिखा हुआ था झारखंड। क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, Jharkhand launches employment guarantee scheme for the urban poor. क्या मतलब हुआ इसका, बताना जल्दी बताओ, इसका मतलब क्या हुआ। ठीक है, चलो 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 अरिंदम, ओके। अब देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि झारखंड एक ऐसा राज्य बन गया है जहां पर एम्प्लॉयमेंट गारंटीड स्कीम की शुरुआत करी गई है। एम्प्लॉयमेंट गारंटीड का मतलब ये हो जाएगा कि मनरेगा के अंदर अब यहाँ पे हर एक व्यक्ति को काम की सुविधा दी जाएगी। अब कितने दिनों का काम दिया जाएगा, तो ये तो आपको यहाँ पे मालूम ही है कि जब हम मनरेगा बोलते हैं तो 100 दिनों का काम दिया जाता है, 100 दिनों का काम इनको दिया जाएगा और इसके अंदर पेमेंट भी जो है वो टाइमली किया जाएगा। राज्य सरकार की ये जिम्मेदारी होगी कि इनको जो काम दिया जाएगा वो 15 दिन के अंदर मिल जाना चाहिए, इससे ज्यादा समय ना लगे। इसको इंश्योर करने की जिम्मेदारी किसकी होगी, स्टेट गवर्नमेंट की होगी। इसी के साथ में झारखंड के अंदर एक और स्कीम शुरू करी गई है जिसका नाम क्या है, दीदी रसोई। अब दीदी रसोई स्कीम आई है तो सिंपल है यार, यहाँ पे खाने के बारे में हम बात कर रहे हैं। अच्छा मुझे ये बताओ कि मोदी किचन कहाँ पे शुरू किया गया था, मोदी किचन कौन सा स्टेट में शुरू किया गया था? चलो ये तो बात हो गई झारखंड के बारे में। अब देखो केरला लिखा हुआ था ऑप्शन में, तो केरला के अंदर भी इसी तरीके की एक गारंटीड स्कीम शुरू करी गई थी। तो केरला हो जाएगा सबसे पहला ऐसा राज्य जहां पे ऐसी स्कीम आई है और झारखंड बन जाएगा दूसरा ऐसा स्टेट जहां पे गारंटीड जॉब की बात कही जा रही है। बट ध्यान रखिएगा अर्बन पुअर के लिए है, यानी कि शहरी इलाकों में जो गरीब लोग रहते हैं उनके लिए इस योजना को चलाया जा रहा है, ये ग्रामीण क्षेत्रों के लिए नहीं है, ठीक है। अर्बन पुअर की बात कर रहा है, ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, राइट। अगले सवाल पे आओ, तमिलनाडु, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला सवाल, the world's first yoga university outside India. आपको बताना है कि इंडिया के बाहर ऐसा कौन सा देश बन गया है जहां पे सबसे पहली योगा यूनिवर्सिटी को खोला गया है। आंसर बन जाएगा यूएस। अब देखो यहाँ पर जापान, कल मैंने आपके साथ यहाँ पे एक आइलैंड के बारे में डिस्कस किया था ना, शिनकाकू आइलैंड, जिसका नाम चेंज करने की बात करी जा रही है जापान के द्वारा। और ये जो आइलैंड है ये जापान और चाइना के बीच में आपको विवादित डिस्प्यूटेड आइलैंड मिलता है। रशिया के अंदर मॉस्को जो कैपिटल है इसका, वहां पे RIC की बैठक करी गई। रशिया, इंडिया और चाइना, इन तीनों देशों की बैठक का आयोजन किया गया कहां पर, रशिया के अंदर। रशिया ने अपना 75th victory day celebrate किया है। This point is important, मतलब याद रख लीजिएगा। अच्छा अगला लिखा है वियतनाम। तो भैया वियतनाम क्यों इंपॉर्टेंट है, जरा इसके बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले देखो पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में सबसे पहली जो योगा यूनिवर्सिटी खोली गई है इंडिया के बाहर, वो कहाँ खोली गई है, लॉस एंजलिस में। देखो लॉस एंजलिस से क्या तुरंत याद आना चाहिए, समर ओलंपिक। कौन से वाले, 2000 अभी 20 वाले, 24 वाले पेरिस में, और 28 वाले जो होंगे, 4-4 साल पे होता ना, जो 28 वाले होंगे वो लॉस एंजलिस के अंदर ही ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। तो यहाँ पर इसको खोला गया है, काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। योगा डे कब होता है बता ही दिया है, कहाँ पर पहले इसका आयोजन करने की बात कही गई थी, लेह लद्दाख में बोला गया था, लेकिन वहां पर नहीं हुआ। आप जानते ही हैं कि वहां पे क्या हो गया तब तक। अब देखो the Vivekananda yoga university, भैया नाम इंपॉर्टेंट, विवेकानंद योगा यूनिवर्सिटी। अब देखो वियतनाम लिखा था, आज कंट्री में हम लोग वियतनाम ही डिस्कस करने वाले हैं। वैसे कल है कौन सी तारीख, 26 है ना कल, हाँ कल 26 तारीख है। तो कल से आसियान का जो सम्मेलन है वो शुरू होने जा रहा है, 36 एडिशन होगा। और इस बार की यहाँ पे जो मेजबानी कर रहा है देश, वो कंट्री कौन सी है, वियतनाम है। जब हम आसियान बोलेंगे तो association of South East Asian nation, ये हो जाएगा इसका फुल फॉर्म। इसको बनाया कब गया था, 1967 में, और इसको बैंकॉक डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है। आसियान में कुल कितने देश आते हैं, 10 आते हैं, और इंडिया जो है वो इसका मेंबर नहीं है। आसियान का एक और ग्रुप है जिसको हम RCEP के नाम से भी जानते हैं, रीजनल कॉपरेशन इकोनॉमिक पार्टनरशिप। इसमें टोटल कितनी कंट्रीज आती हैं? 15 देश इसके अंदर आते हैं। वाह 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 धीरेन्द्र, गुड मॉर्निंग। इसमें कितने देश आते हैं? 15। कौन सी कंट्री इसमें से बाहर हो चुकी है? इंडिया इसमें से बाहर हो चुका है। तो कल से ये बैठक शुरू होने जा रही है और इंडिया की तरफ से इसको अटेंड कौन कर रहे हैं? ऑब्वियसली बात है हमारे पीएम ही अटेंड करेंगे, तो पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसको अटेंड किया जाएगा। ध्यान रखिएगा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये होने वाली है, तो हम लोग बात करेंगे। अच्छा, अगर पूछा जाए आपसे 35th वाला एडिशन आयोजित कहाँ किया गया था, तो बैंकॉक यानी कि थाईलैंड के अंदर इसका आयोजन किया गया था। इसकी करेंसी क्या हो जाएगी? बाट रहेगी। चलो आगे आते हैं, अगला सवाल, कौन सा ऐसा केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जहां पे प्लास्टिक से बनी हुई जितनी भी बॉटल्स वगैरह हैं उनका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, जहां पर भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं? आंसर हो जाएगा लद्दाख। अब देखो यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर, गिरीश मुर्मू जी कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर है। डल और वुलर लेक आपको जम्मू एंड कश्मीर में मिलेगी। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो डोमिसाइल एक्ट है वो अभी हाल ही में चेंज किया गया है। राम राम पटेल जी thank you ये चीज़ बोलने के लिए, शेयर कर दिया। शेयर और लाइक करना हम भूल जाते हैं, बार बार कहना तुम लोग, तो तुम लोग इतना काम खुद से कर लिया करो, मुझे ना कहना पड़ा करे कि सेशन को एक बार से शेयर कर दिया करिए। ओके, डोमिसाइल एक्ट जो है वो भी रिसेंटली यहाँ पे चेंज हुआ है और यहाँ का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है उसका नाम भी अभी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर चेंज किया गया है। लद्दाख के पार्ट पे देखो, अभी हम लोग आगे मैप में डिस्कस करेंगे, फिलहाल अब आ जाओ जरा मैप के पार्ट पे। क्या बोला गया है यहाँ पे, लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी है इसमें बोला गया है कि जितनी भी ऐसी जगह हैं जहां पर आपको गवर्नमेंट ऑफिसेज मिलते हैं वहां पे किसी भी तरीके की प्लास्टिक से बनी हुई बॉटल का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, क्योंकि वहाँ की जो इकोलॉजी है और वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। जब हम बोलेंगे लद्दाख, और जब हम बोलेंगे लद्दाख तो बड़ा जाने का मन था, लेकिन जब से ये चाइना ने किया है ना तब से मतलब गुस्सा आ रहा है चाइना के ऊपर। वेल देखो यहाँ पर जब हम लद्दाख की बात कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ तो पता है लेह, ठीक। अब यहीं पर आपको याक डांस देखने को मिलेगा, लोसार फेस्टिवल यहीं पे मनाया जाता है, हेमीज नेशनल पार्क इसी जगह पर लोकेटेड है और ये इंडिया का सबसे ज्यादा हाइट पे जो आपका नेशनल पार्क है वो कौन सा है, हेमीज नेशनल पार्क है। इसी जगह पर अगर देखा जाए लद्दाख के अंदर तो आपको दो जिले मिलते हैं, दो डिस्ट्रिक्ट हैं, पहला है लेह, दूसरा कौन सा है, कारगिल। अच्छा हाँ, आज के न्यूज़पेपर में अभी सुबह सुबह मैंने ऐसे हेडलाइन देखी, मैंने उसको डिटेल में नहीं देख पाया था, उसमें हेडलाइन में ये लिखा हुआ था कि चाइना जो है गलवान वैली में फिर से टेंट लगा रही है, मतलब यार सुधरेंगे नहीं। अब देखो यहाँ पर ये जो रीजन आपको नजर आ रहा है ये हो जाएगा अशकाई चिन का एरिया, और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, फिर से याद दिलाऊं, देमचोक। पहले तो ये जगह का नाम याद रखो, कहाँ पर है ये, लद्दाख वाले रीजन में, ठीक है। वो देखो Vandana good morning, this is not the time to join, भैया समय पे आ जाया करो सेशन में। अब देखो यहाँ पे आपको मैंने ये चीज़ तो बताई हुई है, प्रॉब्लम क्या थी इनकी, इनकी प्रॉब्लम थी कि जो इंडिया यहाँ पर एक रोड बना रहा है जो सीधे सीधे यहाँ पे जितनी भी इंडिया की आर्मी है उनको सपोर्ट मिलने वाला था। कौन सी रिवर के पास में, श्लोक नदी के पास में। क्या आप मुझे उस रोड का नाम बता सकते हैं? जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे उस सड़क का नाम बता दो। रिवर का नाम मैंने आपको बता दिया है, गलवान वैली मैंने आपको बता ही दिया है। ये जो विवाद चल रहा था यहाँ पे जो लाइन है उस लाइन का नाम क्या है, LAC, यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। फटाक से जरा मुझे उस रोड का नाम बताओ यार।
ठीक है, चलो ठीक है, उसको डिस्कस कर लेंगे। <laughs> चलो यहाँ पे जल्दी से बताओ, उस रोड का नाम मुझे जानना है, फटाक से आंसर करो यार, इजी क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे। चलिए अच्छा, अब देखो, who has been appointed as the head coach of Uttarakhand team. Uttarakhand की जो क्रिकेट टीम है उसके हेड कोच के रूप में अभी हाल ही में किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे वसीम जाफर को अपॉइंट किया गया है। पहली चीज तो ये ध्यान रखिएगा कि ये महाराष्ट्र की तरफ से खेलते थे। अब देखो विराट कोहली, विराट कोहली आपको ये चीज तो मालूम ही है, इंडियन कैप्टन है, और अभी रिसेंटली इनका जो नाम आया था कुछ समय पहले, तो इनको पेटा अवार्ड से सम्मानित किया गया था। हीरो टू एनिमल अवार्ड जो दिया गया था वो उड़ीसा के सीएम को मिला था, लेकिन अगर पेटा अवार्ड पूछा जाएगा तो वो विराट कोहली को मिला था। ठीक है, रोहित शर्मा ये एम्बेसडर है ला लीगा के, एडिडास के, दोनों के एम्बेसडर हैं। और रोहित फॉर राइनो ये कैंपेन शुरू किया गया था आसाम के अंदर, किसके द्वारा? रोहित शर्मा के द्वारा। सौरव गांगुली और सुनील छेत्री जी, इनको अभी एक सीमेंट कंपनी के एम्बेसडर के रूप में चुना गया है। सौरव गांगुली कौन है? तो बीसीसीआई के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? सौरव गांगुली जी। ऑब्वियस सी बात है, सबको ये चीज पता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा? मुंबई के अंदर। सुनील छेत्री जी ये कौन से खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये फुटबॉल से जुड़े हुए हैं और कुछ समय पहले इनको प्यूमा के एम्बेसडर के रूप में चुना गया था और अब प्रेजेंट टाइम में प्यूमा की एम्बेसडर कौन है? करीना कपूर है। ठीक है, समझ में आ गई बात? पूरी तुम लोग को लिस्ट मैंने शेयर करी थी, तो गड़बड़ मत करना, सारी चीजें पढ़ा चुके हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वसीम जाफर जी हैं जो अभी रिटायरमेंट ले चुके हैं। हर एक क्रिकेट प्लेटफॉर्म से इनका रिटायरमेंट हो चुका है, बट अब ये लीड करने जा रहे हैं उत्तराखंड को। ठीक है, उत्तराखंड की जो डोमेस्टिक सेशंस होते हैं ना, उसमें ये एज आ कोच की तरीके से काम करने जा रहे हैं। चलो आ जाओ, अब आ जाओ यहाँ पे वन लाइनर्स पे आते हैं। ओके, दौलत बेग, बहुत बढ़िया, दौलत बेग। बलवंत गुड मॉर्निंग भैया, कहाँ रहते हो तुम लोग यार? ये कोई समय नहीं है गुड मॉर्निंग करने का। क्लास में समय पे आया करो, क्लास का टाइम सुबह 7 से 8 है। सेशन के बीच में आओगे आधी चीजें समझ नहीं आएंगी और फिर मन ही मन कहोगे मैम पता नहीं क्या पढ़ाती है, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आता। फिर यही रिएक्शन होने वाला है तुम लोगों का। चलो अच्छा, पहली न्यूज यहाँ पे क्या है, हरियाणा सरकार और रिलायंस जियो टीवी। रिलायंस तो मतलब यार आजकल आप देख सकते हैं रिलायंस जियो हर जगह आपको नाम सुनने को मिल रहा है, चाहे इन्होंने अपने स्टेक्स बेचे हो, चाहे एफडीआई के पार्ट में इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा एफडीआई आया हो, मुकेश अंबानी जी की चाहे वो रैंकिंग हो एशिया के अंदर टॉप 10 हो, या फिर फोर्ब्स की मैगजीन में आपका 17th number पे हो, तो ये तीन न्यूज आपके रिलायंस जियो से जुड़ी हुई हैं। अब क्या हुआ है, हरियाणा सरकार ने रिलायंस जियो टीवी के साथ पार्टनरशिप करी है। काहे के लिए? 52 लाख स्टूडेंट्स को यहाँ पे सुविधा पहुंचाई जाएगी। क्या करने जा रहे हैं अब ये नया क्या करने जा रहे हैं, चलो इसके बारे में बात करते हैं। ओके निशांत, अगर पहला क्लास है भैया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब देखना समझना इस बात को क्या है, हरियाणा के अंदर या फिर हम पूरे इंडिया की बात कर लें, कोविड के चलते हर एक एजुकेशन इंस्टीट्यूट जो है वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आ गया। ठीक है, हरियाणा के अंदर ये बोला गया कि जो 52 लाख स्टूडेंट हैं जो बेचारे अपने घर पे बैठ के क्लासेस को देख रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर उनके पास वो सुविधाएं नहीं है कि वो क्लास को यहाँ पर देख पाएं, तो यहाँ पे हरियाणा सरकार के द्वारा ये बोला गया है कि अब ये रिलायंस जियो टीवी के साथ पार्टनरशिप करेंगे, जिसमें क्या होगा जरा ध्यान से समझ लीजिएगा। कितने बच्चों को यहाँ पे प्रॉफिट होगा? 52 लाख बच्चों को यहाँ पे प्रॉफिट होने वाला है। इन्होंने अपना एक चैनल शुरू किया जिसका नाम क्या है, एडूसैट।
एडू का मतलब क्या हो गया? एजुकेशन हो गया, ठीक है। ये जो चैनल है, इस चैनल के ऊपर अगर देखा जाए तो 4 चैनल शुरू कर रहा है कौन? रिलायंस जियो, जिसमें क्या होगा, जो लेक्चर्स होते हैं ना, टीचर्स जो भी चीजें यहाँ पे पढ़ाती हैं उसको एक लेक्चर के फॉर्म में दिखाया जाएगा और वो लेक्चर्स पूरे हफ्ते भर के लिए इसके ऊपर रहेंगे। मतलब आप अगर उसको बार बार भी देखना चाहोगे, रिपीट करके भी देखना चाहोगे तो आप उनको रिपीट करके भी देख सकते हो। तो ये टाई अप किया गया है किसके साथ में? रिलायंस जियो के साथ में ये टाई अप अभी रिसेंटली किया गया है। और ये जो चैनल्स होंगे आप इसको अपने लैपटॉप, अपने फ़ोन, अपने टीवी, हर एक जगह पे आप ओपन करके इनको देख भी सकते हैं। काफ़ी अच्छा ये इनिशिएटिव लिया गया है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि एजुकेशन को प्रमोट करोगे तभी आपकी जो बाकी समस्याएं हैं वो यहाँ पे सुधरने वाली, क्योंकि इसके अलावा और कुछ नहीं है, ठीक है। एक यही एक ऐसा सोल्यूशन है जिसके थ्रू इंडिया हो या कोई भी वर्ल्ड की कंट्री क्यों ना हो, उसका डेवलपमेंट होगा। अब देखो यहाँ पे हरियाणा के अगर आपसे गवर्नर पूछे जाएंगे तो कौन हो जाएंगे? नारायण आर्या जी हैं। सीएम कौन हो जाएंगे? मनोहर लाल खट्टर जी। और इसका यहाँ पे कैपिटल क्या हो जाएगा? चंडीगढ़। इसके साथ में पंजाब का भी कैपिटल क्या है? चंडीगढ़ है। बनाया कब गया है भैया? 1966 में बनाया गया है। एक चीज और, अभी यहाँ पे कुछ टाइम पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे एक अटल कैंटीन की शुरुआत करी गई थी, जिसमें 10 रुपए में पूरी थाली दी जा रही थी। लेकिन पॉइंट टू बी नोटेड, किसको? लेबर्स को, ठीक है, किसको? जो डेली वेजेस के लेबर्स थे उनके लिए इस चीज को शुरू किया गया था। सवाल, महाराष्ट्र के अंदर वो कौन सी स्कीम थी जिसके अंदर 10 रुपए में पूरी थाली दी जा रही थी, वो भी हर एक गरीब व्यक्ति को? स्कीम का नाम कमेंट सेक्शन में फटाक से आंसर करो। Thanks a lot, thanks a lot. बोलो, बीजू के गांव में बारिश हो रही है भैया, मॉनसून है तो बारिश तो होगी होगी, शुक्र मनाओ आज हम मॉनसून नहीं पढ़ा रहे हैं। चलिए अच्छा, अगला देखो वन लाइनर जो यहाँ पे बनेगा, गुलाबी संग मेनकर एंड मधुवनी दंडेरकर, इनको अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा महाराष्ट्र के द्वारा। अब देखो महाराष्ट्र आया तो पहले तो हम इसके बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले लूनार झील कहाँ पर है? महाराष्ट्र के अंदर लोकेटेड है। अभी इसका जो कलर था वो पिंक हो गया था, जिसके चलते इसका नाम चर्चा में आ गया था। ये जो आपका झील है ये 50,000 ईयर्स पुराना है ऐसे माना जाता है, और ये क्रेटर से बना हुआ है, यानी कि इस जगह पर आके एक उल्का पिंड गिरा था जिसके कारण इसका निर्माण हुआ है, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। दूसरा, महाराष्ट्र के सीएम कौन हो जाएंगे? भैया आंसर नहीं आवा अभी तक, कहाँ रह गए? शिव भोजनालय, चलो बहुत बढ़िया। सीएम कौन है यहाँ पे? उद्धव ठाकरे जी हैं। और गवर्नर अगर पूछे जाएंगे तो कौन हो जाएंगे? भगत सिंह कोश्यारी जी हैं। सेकेंडली, जब हम महाराष्ट्र बोल रहे हैं आपसे तो एक चीज और याद कर लेना यहाँ पर कि महाराष्ट्र के अंदर अभी रिसेंटली अगर देखा जाए तो बहुत सारी चीजें आई हैं, जैसे कि आई फ्लो आया है। आई फ्लो क्या बताएगा कि कोई भी चक्रवात आ रहा है, कोई भी साइक्लोन आ रहा है, तो उसकी पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी जाएगी। क्या मुझे बताएंगे कि महाराष्ट्र और गुजरात वाले एरिया में जो अभी हाल ही में चक्रवात आया था, जो साइक्लोन आया था, उसका नाम क्या था? ओडिशा और वेस्ट बंगाल वाले एरिया में तो एम्फान आया था, है ना। इस वाले एरिया में कौन सा आया था? जल्दी से मुझे नाम बता दो। उसका नाम बांग्लादेश के द्वारा दिया गया था, नाम एन से शुरू होता है, इतना हिंट भी कर दिया। जल्दी बोलो आंसर क्या रहेगा।
जल्दी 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 आंसर करो, यहाँ पे फटाक से आंसर आना चाहिए। और हाँ, सेशन को एक बार से लाइक भी मार दिया करो। अब देखो यहाँ पे अगर सवाल पूछा जाए कि ये जो है ये किस चीज़ से जुड़ी हुई है, तो यहाँ आप देख सकते हैं तमाशा। तमाशा क्या है, यहाँ का एक फोक डांस है, कहाँ का, महाराष्ट्र का, उससे इनका नाम जुड़ा हुआ है। और ये जो नाम है ये किससे जुड़ा हुआ है, ये म्यूजिक से जुड़ा है। इन दोनों को लाइफ टाइम अवार्ड मिलने जा रहा है। याद रखना, वन लाइनर से ज्यादा इसमें कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। अब आ जाओ यहाँ पर, ये न्यूज थोड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो इसरो सबको पता है, इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु के अंदर है, इसके हेड कौन है, के सिवान जी हैं। और इंडिया और जापान के बीच में अभी रिसेंटली एक एग्रीमेंट किया गया है कि गगनयान मिशन जो कि लॉन्च किया जाएगा 2022 में, उसके बाद इंडिया और जापान मिलकर अपना एक मिशन लॉन्च करने वाले हैं। सबको ये चीज़ पता है, बहुत अच्छी तरीके से सभी चीज़ जानते हैं, ठीक है। अब देखो, अब क्या बोला है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने, यहाँ पे कैबिनेट ने अनाउंसमेंट किया है कि आने वाले समय में, अपकमिंग टाइम में IN space develop किया जाएगा, जिसके अंदर प्राइवेट सेक्टर लोगों को भी, या फिर हम ये कह सकते हैं कि जो प्राइवेट कंपनीज है वो भी अब इसके अंदर काम कर पाएंगी। जैसे कि नासा, ठीक है, नासा क्या है, प्राइवेट थोड़ी ना है, लेकिन एलन मस्क की जो कंपनी है जिसका नाम है स्पेस एक्स, वो क्या है, वो तो प्राइवेट है ना। और अभी अगर आपको याद आ रहा हो तो स्पेस एक्स ने अभी रिसेंटली 2 एस्ट्रोनॉट्स को भेजा भी था स्पेस पे, और सबसे पहली प्राइवेट कंपनी बन गई थी जिसने ऐसा काम किया था, राइट। तो अब इंडिया भी ऐसे ही कुछ काम करने जा रहा है कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो कंपनीज आती हैं उनको भी अब मौका दिया जाएगा कि वो भी स्पेस के लिए यहाँ पे कुछ काम कर सकें, किसके साथ, इसरो के साथ मिलकर। तो अभी ये अनाउंसमेंट हुआ है, जैसे ये कुछ भी आएगा हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। तो Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, ये इसका फुल फॉर्म रहेगा। निर्मला सीतारमन जी के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया है। अगर ऐसा होगा तो डेफिनेटली हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। But information and broadcast ministry, ये मंत्रालय किसके पास है, यहाँ पे देख लीजिएगा, रमेश पोखरियाल जी याद आ रहे हैं, प्रकाश जावड़ेकर जी के पास ये मंत्रालय मिलेगा। और एनवायरमेंट मिनिस्ट्री भी प्रकाश जावड़ेकर जी के पास है, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या रहेगी, राज्यसभा मेंबर फ्रॉम महाराष्ट्र, ठीक है। चलो भैया आगे चलते हैं। Thank you Anita भैया, शेयर मार दो एक बार से, आओ लो। चलो, अभी तक इंडिया चाइना से परेशान थे, अब देखो यहाँ पे इंडिया और पाकिस्तान। इंडिया ने क्या अनाउंस किया है, इंडिया ने बोला है कि जो हाई कमिश्नर्स हैं, ध्यान से सुन लेना, इंडिया ने कहा है कि जो हाई कमिश्नर्स हैं, चाहे हमारे हाई कमिश्नर्स पाकिस्तान के अंदर हो, चाहे पाकिस्तान के जो हाई कमिश्नर्स हैं वो इंडिया के अंदर हैं, इन दोनों की जो संख्या है अब वो क्या कर दी जाएगी, वो हाफ कर दी जाएगी। क्या मतलब हुआ इसका, इसका मतलब क्या हो गया, तो इसमें देखो यहाँ पे ये बोला जा रहा है हाई कमिश्नर का मतलब क्या होता है, जैसे कि एम्बेसडर होते हैं उसी तरीके से क्या होते हैं, हाई कमिश्नर्स होते हैं। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया बात है, सबको ये चीज समझ में आ गई। अब यहाँ पे क्या हुआ था, अभी कुछ टाइम पहले इंडिया के जो हाई कमिश्नर्स थे पाकिस्तान के अंदर, उनको अरेस्ट किया गया। अरेस्ट करने के बाद उनके साथ बहुत बुरी तरीके से ट्रीटमेंट किया गया, मतलब उनको मारा वगैरह भी गया और उसके बाद उनको रिलीज कर दिया गया। तो यहाँ पे इंडिया ने कहा है कि हमारे जो हाई कमिश्नर्स आपके यहाँ पे काम करते हैं, अब हम उनकी संख्या आधी करने जा रहे हैं और आप भी अपने यहाँ पे ये काम कर लीजिएगा कि आपकी जो एम्बेसी हमारे यहाँ पर है उसके अंदर जितने भी हाई कमिश्नर्स हैं उनको आप आधा कर दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे होता क्या है, अगर हम हाई कमिश्नर बोलते हैं तो हाई कमिश्नर का मतलब ये होता है कि कोई भी एक ऐसी जगह जहां पर वो कभी कॉलोनी रहा हो, उपनिवेश रहा हो ब्रिटेन का, वहां पे हाई कमिश्नर्स होते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कोई भी कंट्री अगर कॉमनवेल्थ नेशंस के अंदर आती है तो वहां पे हाई कमिश्नर्स होते हैं। लेकिन अगर हम बोलेंगे एम्बेसडर तो फॉर एग्जाम्पल यूएसए हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये चीजें होती हैं। देखो अब अगर मैंने एम्बेसी बोला है तो आज सुबह सुबह कोई मुझसे पूछ भी रहा था इसके बारे में, बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे संदीप, हाँ बिल्कुल बिल्कुल संदीप। अब देखो यहाँ पर एक चीज ध्यान रखिएगा कि ये जो यहाँ पे डिसीजन लिया गया है, इस डिसीजन का लेने का रीजन ये था वियना कन्वेंशन। अब आप सोचेंगे ma'am what is Vienna convention, तो जो वियना कन्वेंशन है उसमें ये बोला जाता है कि किसी भी कंट्री का अगर हाई कमिश्नर या फिर एम्बेसडर आपके यहाँ पे काम करता है तो आपको उसके साथ बहुत ही अच्छी तरीके से बिहेव करना होगा, आप उसे अरेस्ट नहीं कर सकते, उसको मारपीट भी नहीं सकते। तो वियना कन्वेंशन का उल्लंघन किया गया है पाकिस्तान के द्वारा, ऐसा इंडिया के द्वारा कहा गया, ठीक है। हमें क्या याद रखना है, पहली चीज तो वियना कन्वेंशन कब आई थी, ये 1961 में आई थी। इसके अंदर ये बोला जाता है कि जितने भी डिप्लोमेट्स होते हैं, यानी कि जो भी हाई कमिश्नर्स वगैरह होते हैं, इनके साथ जो व्यवहार किया जाएगा वो बहुत ही अच्छे लेवल का होना चाहिए। बट यहाँ पे इन्होंने ये चीज नहीं करी है, ठीक है। तो यहाँ इंडिया ने बोल दिया कि अब इसको हम क्या करेंगे, हाफ कर देंगे, ठीक। चलो अच्छा, अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे आज स्टेट घूम के आते हैं, कौन सी, मणिपुर। तो मणिपुर में जरा ध्यान से देख लीजिएगा, ये रहा मणिपुर, ऊपर रहेगा नागालैंड, यहाँ पे आसाम और नीचे की तरफ क्या हो जाएगा, मिजोरम। अच्छा हाँ, एक चीज और फिर से बोलना है भैया, 9 बजे एडिटोरियल का क्लास है, नहीं पहुंच पाओ कि मैम क्लास कहाँ पर है तो क्या काम कर सकते हो, वीडियो के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा Unacademy का लिंक अटैच्ड है, फॉलो मी ऑन Unacademy, जाके क्लिक कर दो, सीधे क्लास में पहुंच जाओगे, ठीक है, 9 बजे। अब देखो यहाँ पे मैंने सारी स्कीम लिख दी है जो अभी हाल ही में मणिपुर के अंदर आई थी। देखिए सबसे पहला यहाँ पे क्या है, लुई नकाई नी, ये एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है नागा नाम की जनजाति के द्वारा, जो कहाँ रहती है, मणिपुर के अंदर रहती है। इसके बाद देखो मणिपुर के अंदर जो एक डॉक्टर हैं जिनका नाम क्या है, थंगजाम, इनको ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से का जो अवार्ड था उससे सम्मानित किया गया है। और ये अवार्ड कौन सी कंट्री देती है, जापान के द्वारा दिया जाता है। मणिपुर को अभी एक जीआई टैग मिला था, किसके लिए, ब्लैक राइस के लिए। और मणिपुर की सरकार के द्वारा अभी फूड बैंक की भी स्थापना करी गई है उन लोगों के लिए जिनको यहाँ पे खाने की जरूरत है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि जो नीडी पर्सन है, जिनके पास खाने के लिए नहीं है, जिनके पास बेसिक चीजें नहीं है, उनके लिए इन चीजों को शुरू किया गया था मणिपुर के अंदर। ये सारी स्कीम है फरवरी से लेके अभी जून तक की जितनी स्कीम आई है सारी मैंने लिख दी है मणिपुर के अंदर। स्टार्टिंग देख लो, कैपिटल इम्फाल हो जाएगी, सीएम यहाँ पे कौन हो जाएंगे, एन बीरेन जी रहेंगे, गवर्नर कौन है, नजमा जी हैं। इसका गठन कब हुआ था, 1972 में। यहाँ की जो असेंबली है विधानसभा, उसमें सीटें कितनी है, 60, लोकसभा सीट 2 और राज्यसभा सीट कितनी हो जाएगी, 1। यहाँ पर मिलेगी आपको लोकटक लेक और इसी जगह पर होगा आपका केबुल लामजोआ नेशनल पार्क, जो कि पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। यहीं पर आपको एक रिवर मिलेगी बराक। अभी कुछ देर पहले ना एक कमेंट आया था बराक ओबामा का, तो प्लीज यहाँ पर यार तुम लोग ऐसे ऐसे नाम मत रखा करो। अब देखो, हाँ राइट, फुमदीज वही बताने जा रहे हैं।
Thank you Viju, thank you very much. अब देखिए यहाँ पे जब हम बोलते हैं ना फुमदीज, तो फुमदीज क्या होता है, ये एक तरीके की एल्गी होती है जो आपको मिलती है किसके ऊपर, लोकटक लेक के ऊपर। अब देखो यहाँ पे कौन सा फेस्टिवल होता है, तो चवांग कूट फेस्टिवल यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। कौन सा लोक नृत्य रहेगा यानी कि फोक डांस, ये हो जाएगा आपका धोल चोलम, ठीक है, धोल चोलम इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा। अब कंट्री के पार्ट पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं वियतनाम, क्योंकि कल यहाँ पे आसियान का जो सम्मेलन है वो आयोजित होने जा रहा है। तो आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ चाइना के साथ बॉर्डर शेयर है, यहाँ पे लाओस के साथ बॉर्डर शेयर हो रहा है और इधर की तरफ कंबोडिया के साथ इसका बॉर्डर शेयर होता है। तो ये तीन देश हैं जिसके साथ इसका बॉर्डर शेयर हो रहा है। इंडिया और यहाँ पे ये जो वियतनाम है इसकी जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम क्या है, विम्बेक्स रहेगा। इस पूरे एरिया में जो लैंडलॉक्ड कंट्री है वो कौन सी है, that is Laos. कौन सी कंट्री रहेगी, लाओस। अब देखो कैपिटल क्या है, हनोई हो जाएगी, करेंसी क्या हो जाएगी, डोंग। अब यहाँ पे आपको दो जगह का, या फिर हम कह सकते हैं कि दो कॉन्टिनेंट का, या हम कह सकते हैं दो कंट्री का कल्चर यहाँ देखने को मिलता है, चाइनीज एंड यूरोपियन। कैपिटल मैंने आपको बताई दी। यहाँ पे एक फेस्टिवल मनाया जाता है जिसका नाम क्या है, हू फेस्टिवल, और इसको एक और नाम से भी जाना जाता है। भैया देखो यहाँ पे हो चिन मिन का नाम जो है वो हमेशा आपको याद रखना है, क्योंकि इनको बोला जाता है फादर ऑफ वियतनाम, क्योंकि इन्हीं के द्वारा वियतनाम को जो मॉडर्नाइजेशन प्रोवाइड किया गया था वो मिला था। तो ग्रेट अंकल who, ध्यान रखना, अगर ये लिख के आ जाए तो ये नाम किसका रहेगा, हो चिन मिन। चाइनीज तुम लोग समझ गए बेटा, तुम लोग सोच रहे हो कि हम चाइनीज नाम, ठीक है। चलिए ओके, अब देखो यहाँ पे लास्ट हो जाएगा कि यहाँ का नेशनल गेम कौन सा रहेगा, तो फुटबॉल यहाँ का नेशनल गेम है। और साथ में ये भी कि पूरे वर्ल्ड में जो सबसे बड़ा कॉफी प्रोड्यूसर है वो ब्राजील है, और पूरे वर्ल्ड का दूसरा ऐसा देश जहाँ पे कॉफी का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन होता है वो हो जाएगा वियतनाम। ये है कंट्री कैपिटल जो आपको आज के लिए याद करनी है। मैंने कहा था 2 दिन हम इसको रिपीट करेंगे, और ये सवाल जो है ये आपके लिए होमवर्क है। देखो ये क्वेश्चन मैंने होमवर्क क्यों दिया, रीजन है, आप लोग जो आंसर कर रहे हो ना वो डिटेल में नहीं कर रहे हो, तो मैं चाहती हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में डिटेल में करो और कल मैं इसको डिस्कस करूंगी। और साथ में ये दो सवाल हैं, कमेंट बॉक्स में सबके आंसर्स आने चाहिए। अब हाँ, सेशन को एंड करने से पहले how was the session, पहले तो ये बोल दो, ये जो क्लास होने जा रहा है ये क्लास आपका सैटरडे को रहेगा सुबह 10:30 बजे से लेके 12 बजे तक यूट्यूब पे on the same place wifistudy studios. तो अगर पहली बार आए हो तो सेशन को प्लीज लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब देखो, अगर पूरे साल भर का current affairs आप पढ़ना चाहते हैं पुराना, चाहे फिर वो स्टेट लेवल एग्जाम हो, एसएससी एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम क्यों ना हो, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं इस पर्टिकुलर बैच के अंदर। क्या करना है, Unacademy के ऐप को डाउनलोड मारिएगा, गोल सेलेक्ट करिएगा एसएससी, और वहां पे या तो आप मेरे नाम से सर्च कर लेना, आप तो डायरेक्टली पहुंच जाओगे प्रोफाइल पे। क्या करना है, वीडियो के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है ना, जहाँ पे काफी सारी चीजें लिखी होती हैं, वहां पे सबसे नीचे देखना लिखा होगा फॉलो मी ऑन Unacademy, जाके फटाक से क्लिक मारो, ये बैच आपको वहीं पर मिल जाएगा। जब ये बैच अवेल करोगे तो प्रति 10 कोड लगेगा। जब आप इस बैच को अवेल करोगे तो जो जीएस हम आपको पूरा बेसिक से पढ़ा रहे हैं आपको वो वाले क्लासेस भी मिल जाएंगे, आपको 10 जगह भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश, ये भी कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा।
ये पूरा शेड्यूल है मेरे फ्री क्लासेस का। अभी रात में 9 से 10 आपका क्रैश कोर्स चल रहा है, तो इसको देखना मत भूला करो। और यूट्यूब पे आज जो 11 बजे क्लास होगा उसमें हम पॉलिटी का टॉपिक पढ़ाने वाले हैं, जुड़ जाइएगा, वरना अगर कोई मुझे बाद में बोला ना कि मैम पॉलिटी पढ़ा दो तो पिटाई होने वाली है तुम लोगों की। और हाँ, अभी 9 बजे एडिटोरियल का सेक्शन है, कहाँ पे जुड़ना है तो पहले तो ये ध्यान रखना Unacademy पे वो क्लास होगा। अगर नहीं पहुंच पा रहे हो तो ये है मेरे टेलीग्राम का चैनल का लिंक, यहाँ जुड़ जाना। लिंक अभी क्लास का मैं थोड़ी देर में आपको शेयर कर दूंगी। और हाँ, इंस्टा पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेरी है, आप मुझे टेलीग्राम पे पूछ सकते हो या फिर वीडियो के नीचे एक बार से कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि सेशन पसंद आया होगा। अब सेशन को एंड करने से पहले मुलाकात होगी आपसे 9 बजे और फिर 11 बजे यूट्यूब पे। Till then bye bye and take care.